गीता अ अठारा के श्लोक नंबर बासट में भगवान स्वयम कह रहे हैं कि अर्जुन उस परमेश्वर की शरण में जा जिसकी कृपा से परम शांती वशास्वत इस्थान अर्थात सतलोक को प्राप्थ होगा वो परमेश्वर कौन है कहा है कैसा है जानने के लिए कृप्या अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज के अमरित वचान बद कर गए यदि उस्थ में ये सब मान जाते आज अपने को इतना कस्ट उठाना नहीं पड़ता और नहीं इतनी इस दास्थ में महनत करनी पड़ती माइनस जीरो से ये ग्यान प्राहरम हुआ है आपको बग्ती की A, B, C का भी ग्यान नहीं था ये सद करमाल लेना कह खै का भी ग्यान नहीं था इनन रिस्धियों और मैरिस्यों को और जितनी भी आस llev के टिन ये संत लाकों और क्रोणों जीवों को इट जाएं बैठे हैं इनको भगती मारक का धातम ग्यांस कैक है का भी ग्या नहीं है खेल परम पिता आये थे या उन्स जो उन्स उस मापरुष के शंपरक में सीधी आये परमात्मा के दर्शन करवाए अपना सरूब वास्तविक सत्मक दिखाया या उन संतों ने भी वही अनमौल वचल कहे लेकिन वो कहने वाले गिने चुने थे और ये उल्टा ग्यान परचार करने वाले भाखों, क्रोडों और अर्बों थे क्योंकि एक तो गुरू जी जो ग्यान पढ़ा रहा वो सेस उनके इतने भी सेस्थे वो अभी फिर उल्टी पढ़ा ही आगर पढ़ा रहे थे वही जो गुरुजी से उनोंने दूरा सो दूरा ग्यान लिया था वो सार समाज में वो पहला रख्या था आज वही ग्यान आपके समक्स है सबसर्दकरंद गवाई दे रहे हैं और छस्तो गर्स पहले परमातमा रख्यानी गई थी कई गई थी आज वो परमान आपके समक्स है आज सुबह के सत्संग के इंदर आपने सिरिष्टी रचना सुनी वो सिरिष्टी रचना आपको परमातमा की वानी के अधार पर सुनाई गई थी अनजनविक्ती जो इस ज्यान से प्रिचित नहीं हुए हैं वो ये सोचेंगे कि ये तो जैसे मन घणंत सी कहानी लड़ रही है क्योंकि हमने कभी सुनी नहीं हमने कभी सुना नहीं ये ज्यान इसलिए ये दंत कथा मोखिक कथा अगर सुनाते हैं तो दंत कथा नजराती है अब ये सारे गरंट सरगंट परमान देंगे आपके समक्स कि सच मुझ परमातुमा ने जो सब्द अपने मुख कम से अमरत वचर निकाले थे वो सब सब्सट थे आज भी सब्सट हैं आगे भी सब्सट रहेंगे बेद हमारा बेद है जान वेद से मैं मिलो वेद जानते ना ही परमातुमा कहते थे ये वेद तो मेरी ही महिमा गा रहे हैं कबीर साहिब की महिमा गा रहे हैं लेकिन मैं वेदों में वरनित विदी से मेरी प्राप्ती नहीं हो सकती क्योंकि इश में केवल एक ओब नाम है ओम नाम का जाफ केवल ब्रहम तक का है पुर्ण ब्रहम के पाने के लिए तीन मंतर का जाफ है ओम तत सत ओम ब्रहम का जाफ है तत और सत ये गुप्त है ये सांकेति ये परब्रहम और पुर्ण ब्रहम के जाफ है ये क्योलो पुदेशी को ही बताए जाते हैं आप दिन्हें सत्संग सुन रहे थे तीन पुतर अस्तंगी जाए गर्म विश्मों सिवनाव धराए अस्तंगी दुर्गा ने तीन पुतरों को जन्म दिया मा अस्तंगी पिता निरंजन ये दम जारुन वंसन अंजन पहले की निरंजन गाई पीछे से माया उपजाई माया रूपर देख अची सोभा देव निरंजन तनमन लोगा कहते हैं दुर्गा के और काल जोती निरंजन ब्रहम काल रूपी ब्रहम के सन्योग से ब्रमा विश्मों और सिवकी उठपती हुई जब ये तीनों पूत्रों का जनम हो चुका जोती निरंजन अंतर ध्यान हो गया कहा कि मैं आज के बाद किसी को दस्तर नहीं दूँगा अपनी पत्नी दुर्गा को कहा कि जब ये बच्चे जवान हो जाएं तब जब ये थोड़े से जानने योग हो जाएं ते इसको कोमा मा कर देना इनको बेहुस कर देना परवरिस जारी रखना और जब ये बड़े हो जाओंगे जवान फिर इनको चेत कर देना इनको होस भला देगा इनकी ड्यूटी बाट देगा रजगुन दर्मा उर्थपतिक की सद्गुन विशनुस थिच्ची की तमगुन सिर्जी सहार की अब परमात्मा की पताया नसार आपको फिर आगे इस रिश्ची रचना कुछ और सुनाते हैं जो सेश रह गई थी जब ये बच्चे बड़े हुए दुर्गा ने ने को होस में ला दिया तीनों को इकठा कर दिया और तीनों से कहा कि तुम अपना अपना कारिय सुनो इन तीनों ने कहा कि मातरा हम इस कारिय को कैसे करेंगे कुछ प्रच्वी नजर आनी रही सब जगर जल ही जल है दुर्गा ने इन तीनों को एक विर्मान में बठाया और इनको अपनी सक्तिशे इनके विर्मान को आकास में उड़ा दिया ये इनका विर्मान कहा गया वो ब्रह्म लोग में पहुंचा वहाँ एक ब्रह्मा और देखा एक विश्व और देखा एक सिवजी और देखा ये कहा गया इनका विर्मान ये देखिएगा ये एक ब्रह्म लोग है एक ब्रमांड है एक ब्रमांड का लगू चीतर इसमें ये ब्रह्म लोग है ये ब्रह्म लोग है ये एक ब्रह्म लोग है ये कहा इनका विमान पहले यहां पहुंचा अब इसको इधर लेते हैं यह थोड़ा विश्टरित बनाया है एक रमान का लगो चीत रही इनका विमान यहां पहुंचा पहरे इस समुदर में इनको यहां अलग रखा, बहुत लुम्बा चुबा समुदर है यह यह सारा पानी ही पानी है इसको यहां इनको लिलाग अलग से करकी थी इनको बहुत लुम्बा चुबा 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 चुब स्वाब दर्मा रुक में और दुर्गा सावित्री रूप में विद्धमान थी यहाँ एक बर्मा और देखा उसके बाद सिर्काविमान यहां आया स्विवजी के यह तमोगन परदानक सेतर रही इसमें काली सदा स्विव महा शिव रूप में काल रूप, शीव रूप में यहां और दुर्गा पार्बती रूप में यहां रखी होती है इन दोनों के सहयोग से जो पूत्र रूत्पन होता है वो तमोगन हो जाता है उसका नाम सीव रख देते हैं यहां जब यह होते हैं दोनों काल और यह दुर्गा इन दोनों के सेयोग से रजवगन परधान अक्सेतर में जो पूत रुत्पन होता है वो रजवगन युक्त हो जाता है उसका नाम विर्भारक देते है यहाँ जब यह एक सतोगन परधान अक्सेतर है इस अक्सेतर में यह दोनों होते है ये काल महा विश्म रूप में दुर्गा महा लक्षमी रूप में इन दोनों के से योग से जब फूत रुत्पन होता है वो सत और उन पर धाल हो जाता है इनका विमान पेर यहां पहुँचा यहां एक बर महा और देखा फिर यहाँ पहुंचा एकस्डी और देखा पिर यहाँ पहुंचा एक्विश्न और देखा इसके बाद इनका विमान फिर वापस इस से हो करके और यहाँ आ गया यहाँ इधर से दुर्गा के लोक में आ गया अब यह परमान आपको दिखाते हैं शूपरान और देवी भागत महापुरान में परसां भी आपको स्याम को दिखाया था आज पेर दिखाएंगे क्योंकि बच्चा जो पहली कलास में पढ़ता है वो एक वरस तक ए फोर ए पल बी फोर बुक सी फोर कैट यानि उनके रटे लगाता ही रहता है तब जातर के कहीं वो उन अक्सरों को पहचानने योग बनता है इसी परकार आपका रटा लगवाए जाएगा क्योंकि आप पहली कलास के बच्चे हो कोई दीटिय कक्षा का बच्चा है कोई चतूरत कख्षा का बच्चा है तो इसमें समाओन एक साजला स्कूल है इस सच्छंग में B.A. से लेकर पहली से लेकर Ph.D. तक टी सिक्षा सामूइक दी जाती है तो इसमें बड़ी क्लास के बच्चे भी होते हैं छोटी कख्षा के बच्चे भी होते हैं कुन सब के देवलका ही पढ़ाई कराई जाती है कि कट्ठा ही ये गियान दिया जाता है अब आपको दिखाते हैं जो अद्धास ने परमाजमा ने हमें बताई अद्धास ने उसका आगे व्याक्षाम किया है वो सच्च है क्योंकि हम अपने सद्धगरंथों को सच्च माद दें उनमें कोई शंका हमें नहीं थी अवी इताद नहीं है और हो सकता है अगर पचास वर्स और नहीं ये मारुख सुरू होता ये सब सद्धगरंथ बदल दिये जाते इन सार्थी लोगों के दोबार अब आपको दिखाते हैं शीव महापरान और जिसमें इस काल से और दुर्गा से वर्मा विश्णों और सीवे दोनों की उत्पतीनों की उत्पती फी शीव महापरान ये कहां से परकासित है गीता प्रेस बोष्पुर्ट ये देखी जिसमापरान मोटा सचीत्र मोटा टाइप संपदक अनुमान प्रसाइद कोदार और इसके परकासिक हैं गोविन भावन कारियाले परकासिक हैं गोविन भावन कारियाले गीतापराश्टोरपुरुष गीतापराश्टोरपुरुसी परकाते है मुद्रित है ये रुदर सहिता का ये छटा अध्धाए है यहां देखना इ Hollywood जिस्ट परब्रम के विशेह में ए ग्यान और अग्यान से पूरण ग्यान और अग्यान से पूरण यानि कोई ग्यान अग्यान जैसा जिसने ग्यान है उक्तियों दुआरा इस परकार रिकलप किये जाते हैं उसने कुछ समय काल कुछ काल के बाद दिप्तिये की इच्छा फरगट की उसके भीतर से एक से अनेक होने के संकलप उजित हुए तब उस निराकार परमात माने ये काल जोती निरंदन को निराकार कहते हैं उस निराकार परमात माने अपनी लीला सक्ति से अपने लिए एक मूर्ती मूर्ती माने आकार आकार की कलप पना की है है वो क्या बन गया जो मूर्टी रहित परब्रम है उसी की मूर्थी भगवान सदासिव है अरवाचिन और प्राचिन विद्वान इनही को ईश्वर कहते हैं ये भगवान सदासिव बने गया वो काल क्योंकि वो उसने कसम खाई है मैं अपना वास्तविक रूप मैं कभी किसी को दरसल नहीं दूंगा जो गीताजी में कहा गीताजी में अरजुन को दिखाया कि अरजुन ये तेरे से पहले भी किसी ने नहीं देखा था और आगे भी कोई नहीं देख सकता है तो मैंने तेरे पर किरपा करकर दिखाया वो अर्दुन पर किपा थी अर्दुन का अन्रटेग हो गया होता उसमें देख के और कई दत्करपा करके दिखाते रहे थे अब भगवान सदासीव है वही दो आकार में आगया हुँआ जो तिन दन्दन वो सदासीव यानि महासी रूप में परगट हो गया अर्वाचीन और प्राचीन विद्वा निनी को इश्वर कहते हैं उस समें एगा की रहकर सवीच्छा नुसार मिहार करने वाले उन सदासीव ने अपने विग्रह मने सरीर से स्वम ही एक सवरूप भूता सक्ती की सिरिष्टी की अर्थार अपने सरीर से एक औरत निकाली जो उनके अपने सरी अंग से कभी अलग होने वाली नहीं थी उस प्रासक्ती को जो अंदर सरी इस्टी निकाली कालने ब्रहम ने यानि उस सरीर के इस निकली जोज के मत है उस प्रासक्ती को, उस ओध को, उस इस्त्री को, परधान परकर्ती गुन्वती माया, मुधी तत्व की जननी तथा विकार रहित बता है, वह सक्ती अम्भिका कहीं भी है, उसी को परकर्ती कहते हैं, सरवेश्वरी भी कहते हैं, और तिरदेव जननी, तिन्नु देवताओं की म माता तिरदेव जननी निट्चा मूल कारण और मूल कारण भी कहते हैं सदा सीव द्वारा परगर्ट की गई उस सक्षी के आठ बुजाएं हैं ये भी परमानित कर दिया कि वह आठ बुजावाली दुरुगा है अब ये क्योंकि बिर्मा कता सुना रहा है इसको क्या कहते हैं पीचे देखो वे जो सदा सीव हैं उन्हें परमपुरस इन काल को जो तिन दिन को ही बिर्मा बता रहा है उसी को का परमपुरस ईश्वर सीव शम्भू और महविस्वर कहते हैं यहां देखो ये सदा सीव कौन है वो काल है वे अपने सारे अंगों पर भासम रमाए रहती है उन काल रूपी ब्रहम ने उस काल रूपी ब्रहम ने एक समय एक ही समय सकती के नाथनी साथ ये नाथ सब्दल सिखा है सकती के साथ सीव लोग नामक अकशेतर का निर्माण किया था उस उत्म अक्षेतर को कास्ती कहते हैं जो पिरिया और प्रियत्म रूप सक्ती और सीव यानि पती पत्मी रूप में जो परमानल सरूप हैं उस मनोरम अक्षेतर में नित निवास करते हैं मुने, सीव और सिवाने, परले काल में भी कभी उस अक्षेतर को अपने सानिदे से मुक्त नहीं किया यानि वहां रहते हैं यह यहां देखो देवर से एक सने उस आनंद मन में रमन करते हुए शिवा और शिव के मन में यह इता हुई कि किसी दूसरे पुरुस की शिरिष्टी करनी चाहिए यानि कोई पुत्तर उत्पन करें ऐसा विचार करके प्रास और सक्ती सहित यानि दुर्गा के साथ सरवापी परमेश्वर शिव ने अपने बाम वाग पे दसने उन पर अमर्त मन दिया फिर वहां से स्वाम एक पुरुस पर गठवा एक बालक की उत्पती की पती पत्मी बिहार करके उसका नाम किये रखा दुर्गा और काल ने तदंतर उस बालक में वो पुरुस ने तो क्योंकि बिर्मा सुना रहा है बिर्मा जो बुर रहा है जो उत्पन हुआ था जो बच्चा उस पुरुस ने परमेश्वर सीव को परणाम किया उस भगवान ने जो बालक रूप को परगट गया था स्वामी मेरे नाम निश्चित कईए और काम बताईए उस पुरुस की यह बात सुनकर महिस और भगवान सहनकर हस्ते हुए मेरे के समान गभीरवानी में उस से बोले युकाल बोला जेवतिनर रजनल शीवरुप में शीवर ने कहा वत्व बेटा व्यापक होने के कारण तुम्हारा विष्णु नाम विख्यात हुआ बगवान विष्णु ने सुदिरक काल तक बड़ी कठोर पपश्या की यहां देखो आप कहते हैं अब यह च्छटा धैस मात हो गया यह रुदर सहीता का च्छटा धैस मात हुआ यह साथ मा सुरू हुआ बर्मारी कहते हैं बर्मारी बता रहे हैं बेवरे से तत पस्चात विश्रमों की उत्पत्री के पाद पस्चात कल्याकारी परमेश्वर साल सदासी विने पूरूवग प्यतन करके जैसे विश्रमों उत्पन किया था मुझे भी अपने दहिन ने आंग से उत्पन किया मुझे तुरंटी अपनी माया से मोहित करके नाराण देव के नाप भी कमर में डाल दिया और लिला पुरोग वहां से परगट किया इस परकार उस कमर के पत्तर के रूप में मुझ रने गरब का जनम कुआ मेरे चार मुख वे और स्रीर की कामती लाल की मेरे मस्तक तर्पंडरिक रेखा से अंकीत थे ताथ बगवान सीव की माया से मोहित होने के कारण मेरी सक्ती यान सक्ति इकनी दुर्वन हो रही थी कि मैं उस कमल के सिवा दूसरे किसी को अपने स्रीर का जनक या पिता नहीं जाना मैं कौन हूं कांसे आया मैं किसका पूत होकर उत्पन हुआ हूं और किसने मेरा निर्मान किया है जनम किये दिया अब ये विचार करने की बात है कि बिर्माजी कह रहे है कि मुझे नहीं मालूम मेरा कौन पता है कहां से मैं उत्पन हो गया और जो इसने ये अठकल लगाई है ये कभीर पर मातमा ने बिर्माजी को सुनाई थी कहांई एक सरिष्टी रसना बताई थी तो इसके जची नहीं वा बात इसने सोचा ये तो वैसे ही कह रहे है मातमा जी और वो निराकार पर मातमा ही है उसी ने सदासिव रूब धर्म किया है उसी ने अपने अंदर से आप ही यह दुरुगा निकानी है अब वहां तो इसने ला रहा है तो के वो सुना सुनाया मालिक का ग्यान भी नकल क्योंकि अकल में अकल के हो सकता होती है इसको कॉंपिटेंस नहीं था इसलिए गोल मोल कर डाला आगे जो बताई हैं वो कथाएं बिलकुल सही बताई हैं कि इस काल और दुरुगा से विशनों की उत्पती हुई और मेरी भी उत्पती हुई अब यहां आपने देखा कि उसने स्वम अपने शरीर से दुरुगा निकाली नहीं पर मातमा ने काल के अंद्र से अदुरुगा निकाली इसे सिद हो गया के विशनों और विर्मा की उत्पती सदासी वर्टात काल से और दुरुगा से हुई अब यहां पर यह लेकberry कासमन जिर की गिर गया कि वही शिव से शिव की उत्पत्ती कैसे लिखों लेकिन सचाई कर छुपी नहीं इसमें वोज़े काफी निरने है पर इतना समय नहीं यहां को बरताने का बहुत अच्छी तरह तीसरे वगवान की संकर की उत्पत्ती भी लिखी है इसमें चौथे वगवान से लेकिन यह सिंपल सा बताता हूं साधान सा संकेत ही अच्छी ज्यादा होता समधार को 110 परष्ट पर इनोमा ज्जाय है रूदर सहीता का नोमा ज्जाय है यहां क्या लिखा है कि इस परकार ब्रमा विष्णो और रूदर्म रूदर्म ने यह सिव जी काल का बेटा रजोगुन पर तमरुन इस परकार ब्रमा विष्णो तो था रूदर इन तीनों देवताओं में गुण है परंतु वो सिव वो काल सिव रूपी काल रूपी ब्रम गुनातीत माने गए यह चार हो गए चार ब्रमा विष्णो और यह रूदर सिव संकर्ग और इन तीनों में तो गुण है रजगुन बिर्मा, सत्गुन विश्म, तमगुन शिव जी लेकिन सीव गुनातीत माने गए है बगवान सीव इंसे न्यारा है यानि चोथा है ये प्रमान गिया शिव महाफरान ने अब देवी भागत महाफरान आपको दिखाती है गीता जी के दहे नंबर दो के मंतर त्रेपन में लिका है के अरदुन जब तेजी गुधी नाना परकार के भर्मित करने वाले ग्यान युक्त सास्तरों से हटके एक तत्व ग्यान पर सथिर हो जाएगी तब तो तू योगी होगा तब तो तू भंक्त बनेगा तो जब तक हम सनसे में रहेंगे के गुरूजी ने जो कथा सुनाई है महराजी ने जो हमें श्रीशी रसना बताई है ये कोई जचीर नहीं और ये आप कोई कि आप इन पुरानों को सही मानते आए हो इनके अधार पर विर्मा विष्णो महेश की महिमा गाई जाती थी लेकिन इसमें विष्णो विर्मा विष्णो महेश के विशे में जो लिखा है उसके विशे में उन दंद कथा सुनाई है और चुनाने वाले उनको कथी ग्यान नी था वो नहीं जानते थे अपने सद्गरंतों में क्या लिखा है वो तर सुनी शुनाई रेल बना रहे थे अप दक्कालाओं थे अप बाग कच्र रहे थे ऐसी मूरत बना रहे था हमारे का और हमारे से दक्कालाओं थे आप बैठे रहे थे जो कि जो कि कता सुना का रोटियां जोड़ा घंदा कर रहे थे हमारे पुरूपों पर सराद निकल वाएं जाते वह भी फर गूर्ट बना दिये आपकी पशू बन गे वो गूरूजी अभी देखो देवी भावत महापुराण ये नीचे देखो जीटा परेस गोरूपुर से परकासित है श्री मद्देवी भावत महापुराण नीचे देखो मौट़ा टाइप परकास्त कहें संपादफय हनुमान परसाद पोजार और सिमनलाल गोश्वामी परकास से कहें वही जीटा परेस गोविन्ध भॉन गोबित महुन कारियाला गीता प्रेस गुरुपुरुश अब ये तीसरा शकंद देखो शिरीमत देवी भागवते तीसरा शकंद इतने आचारिय भवानी को शंपून मनौरत पूरुण करने वाली बतलाते हैं वे आधि माया महा सक्ती एमें प्रम्पुरुश के साथ रहकर कारिय शंप्रादन करने वाली प्रकर्ती हैं प्रकर्ती सब जी याद रखना ये गीता जी मकामा होगा प्रकर्ती दुर्गा को कहते हैं सेरा माली को प्रकर्ती कहते हैं द्रहं यानि काल रूपी द्रहं के साथ उनका अभेध संबन है अर्थात वो पती पत्नी रूप हुमें रहते हैं आगे देखो आप क्या जन्मे जी जन्मजे जो पांड़ों का पोता था जन्मजे ने व्यास जी से पूछा व्यास जी कहते हैं कि जन्म जे राजन जो परसन तूने स्रिष्टी रचना का मेरे से पूछा है यही मैंने नारत जी से पूछा था और देवरिशी नारत जी ने बताया के जो व्यास्टी तूने मेरे से परसन पूछा है स्रिष्टी की रचना का किसने की कौन है इसके रचाईता यही परसन मैंने अपने पिता विर्मा जी से पूछा था जो विर्मा जी ने मुझे बताया वो मैं तुझे व्यास जी बताता हूँ नारग जी ने मुझे बता अब देखो व्यास जी कहते हैं महा बाहो कुरू वंसी राजाओ मैं तुम स्रिष्ट राजा हो तुमने जो बाते पूछी हैं ये ही मैंने मुनिवर नारग जी से पूछी थी नारग जी कहते हैं व्यास जी प्राचीन समय की बात है यही संधे मेरे हर देम उत्पन हो गया था तब मैं अपने पिता अमित तेजसरी बर्माजी के स्थान पर गया उन से इस विशे में उस उन से इस समय जिस विशे में तुम उससे पूछ रहे हो उसी विशे में मैंने पूछा मैंने कहा पिता जी यह संपुण बर्मान कहां से उत्पन हुआ विवो आपने शमेद परकार से इसकी रचना की है अथ्वा विश्मो इस विश्व के रचाईता है या संतर ने इसकी शिरिष्टी की है जगत परभो आप विश्व के आत्मा है सची बात बताने की किरपा करें नारजी को भी पता था, पिताजी तब इचल जाते हैं, ये गँपे मा fund पेलेंगे कहते हैं, सची बताईए, जोट ना व immigration आपने पिताजी से, नारजी कह रहे हैं, कि सची सची बताईए बेए विर एथे तो यहां नारजी ने सपस्ट का है कि साची बात बताना यहां देखने दर्मार जी ने कहा बेटा मैं इस परसंड का क्या उत्तर दूँ यह परसंड बड़ा ही धटिल है पूर्वे काल में सरवतर जल ही जल था सथावर जंगम जितने प्राणी हैं इन में कोई भी नहीं थे तब कमल से मेरी उत्तर्ती हुई उस में मुझे सुरिय चंदर्मा वरश सथावर्वत कोई भी दिखाई नहीं दिये मैं कमल की कनका पर बैठकर विचार करने लगा इस अगाद जल में मैं कैसे उत्पन हो गया कौन एरा रख सक है तरथा इस परले काल में सिर्ष्टी एमेसार करने वाला कौन विशिष्ट पुरुश है ये भी सपस्ट्रोप से भूमे भी नहीं दीखती जिस पर ये कमल टिका हुआ है ये कमल कैसे उत्पन हो गया यो विचार करके मैं जल में उत्रा एक हजार वरस तक पर भी कानवेशन करता रहा इस पर भी मुझे उस जल का कहीं और छोर नहीं मिला इतने में आकास वानी हुई तब करो तब करो तब मैंने तपिष्चा आर्हम कर दी कमल पर वेखे ही हजार वरस तक मैं तप करता रहा फिर उसी सिमें सिर्ष्टी करो ऐसी आकास वानी सुनाई बड़ी उसे सुनकर मैं बड़े आस्टे लिए हमें पड़ गया सोचा कि किस की सिर्ष्टी करो अत्वा मेरा क्या करता रहा उसी सिने मधू और कैटब नाम के दो भेमकड़ गानों सामने आ गए वे उस महावर्ण में मुझ से युद करने की इच्छा प्रग करने लगे मैं उनसे भेवीत हो उठा तब कमल का डंधल पकड़ के जल में उता वहां मुझे एक परम अधभुत पुरस के दरसन में दे उनका स्रीविग्ग्यम में एक किस मानश्याम था वे पितंबर पैने थे चैर बुजाएं थी सेसना की सेया पर सोये थे उन जगत कर गुके गले में वन माला सुबित कर रही थी गले को बन माला सुबित कर रही थी संग चरकर गगाप और पदम इन चार अविदों से वे अनुपम सोबा पा रहे थे ऐसे सेस्याई भगवान विसनों का मुझे दरसन हुआ वे योम निंदरा के वसी भूत होकर गाठी नीद में सोये हुए थे उनकी सारी चेश्टा इंसांट थी नारजी सेस्याई की सेयाई पर सोये हुए उन पर भू को देखकर मेरा मन चिंटी थोटा अब ये विसनों की बेहुँस कर रहा के थे दुर्गा ने भूतने की तरह इसमें परवेस करके लेकिन ये विरमाई बाता ने उदर उदर करने की चेश्टा कर रहा था लेकिन इस सामने वो सजाई आकर ही देखो आगे सेस्टनाकी सेयाई नारजी सेस्टनाकी पर सोये उन पर भू को देखकर मेरा मन चिंटीत हो था इतने मैं भगवती योग निंद्रा यादा दी मैंने उनका सत्वन किया तब्वे कल्यानमई भगवती विष्णों के विग्रे विग्रे मने सीर से स्री विष्णों के विग्रे से निकल कर अचेंत रूप भारन करके आकास में विराज मान होगी एक भूतनी की तरह है उपर औरत रुक में परगट होगी दिव आभुशन उसने गहने पहने हुए थे दिव आभुशन उरकी छवी बढ़ा रहे थे जब योगनेंदरा भगवान विश्णों के सिरीर से अलग होकर आकासन सरीर से विग्रहमन सरीर से अलग होकर आकासन विराजने लगी तब तुरंद सिरी हरी उट बैठे विश्मो जी जागे होसम आगे उन्होंने मधूर कैटब के साथ पांच हजार वरस तक बड़ी गमासान लड़ाई की तब वे दैत मरे पांच हजार वरस तो दो राकसस बगवान विश्मों से नहीं मर पाए समर्चता यहां भी फेल हो जाती है मरे भी कैसे तब कैसे मरे पहले देवी के कठाक से मधू और कैटब मोहित हो गए थे उस आकास में दुरगा थी वो सुन्दर लड़की के रूफ में नीचे आई और ये मधू और कैटब रासस उसकी तरफ बदनियत से देखने लगे और इस फिर पीछे से विश्मों ना पकड कर एक एक और जब वो उनका गला दुरा दुरा के मारे सीद्धे वगवान विश्मों से ये दो रासस मरे नहीं ये आपकी अपनी देवी भागत मा पुरान परमान दे रही है इसके बाद भगवान पहले देवी के कराफ से मधू और कैटब मोहित होगे इसके बाद भगवान विश्मों ने गोद में लिटा कर उन्हें वहीं प्राणों से रहित कर दिया शिरिष्टी सरू होते ही लठ्थम लठ्था यहां काल लोग के यह ऐसे रंडमे वाई अब वहां मैं और भगवान विश्मों दो थे वहीं रूदर भी परगट होगे हम तीनों को भगवती अज्धा सक्ती के दरसन वे उन्हें देखकर मनमुग्ध हो गया हमने उनकी उत्म सतीती की अब वहां तीन होगे वहां मैं और भगवान विश्मों दो थे फिर माजी कहरें वहां रूदर यह संकर भी आगया अब तीनों को वे होश करका था जवान होए तब तीनों को होश में लाके काल के आदेस से दुरगाने कट्टे कर दिये हम तीनों को भगवती अध्या सक्ती के दर्शन पे उन्हें देखकर मनमुग्द हो गया हमने उनकी उतन सतूची की तब वे आजी सक्ती हम लोगों से कहने लगी देवी ने कहा बिर्मा विश्मों और महेस्वर यानि यहां रूदर दिखा है यहां उसको रूदर अर्थ महेस्वर किया है तो वहां आपने देखा स्यू महापरान में नौ मेजाय में इस परकार की इननों देवताओं में बिर्मा विश्मों और रूदर रूदर कहो और चाहे महेस्वर कहो रूदर का अर्थ महेस्वर ही होता है ये सिव ये वहां सिव काल है बर्मा विश्णू और महिस्वर्तम वजी बाती सावधान होकर अपने अपने कारिये में सनलगन हो जाओ शिरिश्टी सथिछी और सहार ये तुम्हारे कारिये हैं बर्मा जी कहते हैं वगवती अज्धा सक्ती की ये वाणी बड़ी मधूर थी सुन्दर एंट सुत्परत थी हम ने वह सपर सुनी हम लोगों ने उनसे कहा माता हम किस परकार इन परजाओं आधी के सरजन परजाओं के सरजन आधी कारिये करें सपनों इस तरिश्टी गूमी का बाओ है हमारी बात सुनकर उनकल्यान सरूपनी भगवती करामुकमंडल मुस्कान से धर गया इतने में एक सुन्दर विमान आका से उतराया तब उन देवी ने हमें आग्या दी देवताओं दिर भी खोकर सुरिच्छा पुर्वकिस विमान में परवेश कर जाओ दुर्गा ने उनको विमान में बठाया बिर्मा विष्णु और रुदर्व यानि सीव आज मैं तुम्हें एक अद्भू द्रश्य दिखलाती हूँ हमने भगवती की बात सुनकर उसे स्रोधारिय कर दिया उस रतन जडित विमान पर व्टड कर हम लोग आराम से बैठ गई है हम तीनों देवताओं को उस पर बैठे देखकर देवी ने अपने सामरते से विमान को आकास में उड़ा दिया बिर्माधी कहते हैं उन मन के सम्मान की वरगपी से चलने वाला हुए विमान जिस प्रिची सथान पर गया वहां सम्पुर्ण फलों से लदे हुए अनेक सुंदर वरगशते यहां देखो अक्षन भर के बाद वह एक दूसरे सुंदर परदेश में पहुचा देखा तो वहीं महाभाग इंदर भी थे उनके समीपुन की प्राण प्रिया सची विद्मान थी आगे देखो अब आपको दिखा था भी चीतर में अब फिर दिखाते हैं यह कहां लेकर गई दूर्गाइन को यह देखो यह एक ब्रमान का चीतर है और यह एक द्रहम लोग इसका विष्टित यहां लिखा है इसको विष्टित लिखे यह सारा समुद्र है यह इतना सारा यह अंदर अंदर समुद्र भरा हुआ है यह सारा समुद्र है यह टापू है एक वरक्ष है यह शमेरू परुट है बहुत बड़ा अपने यसी पा्री शी मिज़र आरी है और यहां यह सुंदर बाग था जब यहां से इनको यहां से ऐसे प्र wohlश कराया है तो यह यहां आए यह सुंदर फ़ल्दार वरक्स देखे बाग भूबभी चे रेखे यह यहां पर थे इसके और फिर यह यहां गए यहां से फिर वापिस लेक इनको दुरुगा यहां बेचा वहाँ एक दूसरा बरमा देखा एक सिर्द लेखा, एक विश्मू देखा यह काल ही वहाँ पर यह रोल कर रहा था, यह काल ही आपने लिला कर रहा है इनको गुम्रह करने के दिए यह यहां पहुंचे इस में से निकल कर यहां आए यहां महाःर महा-वारबती रूप में यह खुद बैठा है काल तो पहले उनोंने यहां देखा उसके बाद यहां आए फिर यहां आए नहीं रख, पीछे कर दो यहां आए, फिर यहां आए, फिर यहां आए और फिर वापिस तुर्गा के पास पहुच दे अब आपको दिखाते हैं यह सारा वरनन इसके अल्द लिखा है इतने में हमारा, नीचे देखो इतने में हमारा विमान तेजी से चल पड़ा और वह दीव धाम बर्म लोक में जा पहुचा वहां एक दूसरे बर्मा विराजमान थे एक केट बर्मा भी सुनों महिस्तो उस विमान में बैठे हैं वो दूसरा कौम देखा वहाँ एक दूसरे बिर्मा विराजमान थे उन्हें देखकर बगवान शरंकर और विष्णू को बडास्ट दिये कुआ बगवान शरंकर और विष्णू ने हुझ से पूछा सतुरानन ये अविनासी बिर्मा कौन है मैंने उत्तर दिया मुझे कुछ पता नहीं शर्ष्टी के दिष्टता ये कौन है बगवन मैं कौन हूँ ये कौन है और हमारा उदिश्य क्या है इस उल्जन में मेरा मन चकर काट रहा है इतने में मन केश मान तिवर गमी वह विमान तुर्द्वान से चल पढ़ा और कैलास के सुर में शिक्र पर जा पहुंचा वहां विमान के पहुंचते ही भव्य भवन से एक भव्य भवन से नितर नितर धारी वगवान शंका निकले वे नंदी वर्सपर बैठे थे जो देखो लुचे अक्ष्ण भर के बाद वह विमान उस सिक्कर से भी पावन के समान तेज़ चाल से उड़ा वेपूंच लौक में पहुंच गया पहुंच गया वहां भगवती लक्समी का विलास बवन था बेटा नारद वहां मैं ने जो संपती देखी उस का वनन करना मेरे लिए असंबव है उस उत्नपरी को देखकर विश्णू का मनास्त्रिय के समुदर में गोते खाने लगा वहां एक कमल लोचन सिरी हरी यान विश्मू विराजमान थे अलसी के फूर के समान उनके सिरी विग्रे की गांती थी पीतनामर पहने थे चैर बोजाए थी वे फक्सी राज गुरूर पर विराजमान थे इतने महिपान से बाते करता हुआ वह विमान तुरन तूड़ गया आगे अमर्त के समान मीठा जल वाला शमुदर मिला उस जल उसका जल बड़ा ही मदूर था जोर जोर से तरंगे उठ रही थी वही पर एक मनहोर दूइप बिछा था उसी दूइप में वही पर एक मनहोर दूइप था उसी दूइप में एक मंगल मनहोर पलंग बिछा था उस उत्तम पलंग पर एक दीवरमणी बैठी थी उनके गले में लाल रंकी माला थी लाल वस्तरों से स्रिविक ज्रह से सोभी था लाल चंदन लगाई हुए थी लाल लाल नेतर थे वे ऐसी परभाव पुरुन देवी की मान करोड बी जनियां एक साथ चन्मक रही हो अतेजित संदर मुक्ता लाल लाल नाग थे क्रोड़ों लक्स में से भी अजीक वर संदर थी अब देखो उन्हें देखकर हम सभी महानास्तरिये में पड़ गए कुछ समें तक हम वही ठैरे रहे अपस मैं कहने बर गए ये संदरी कौन है इसका क्या नाम है हम इसके विशे में बिलकुल अनभिज है अब फिर काल ने विश्मों को चेतना दे दी बच्पन की याद उसकी पुदी खोल दी थोड़ी सी नारग यों संदे गरस्ट होकर हम लोग महां रुके रहे तब भगवान विश्मों ने चारु साहिनी वगवती को देखकर विविप पुरुक निश्चे कर लिया ये वे भगवती जज़ब्रम्विका है तब हुनोंने कहा कि ये भगवती हम सर्दी की आदी खरन है महा विद्या महा माया इनकी नाम है ये पूरन परकिरती है अर्थाथ इसको परकिरती भी कहते हैं दुर्गा है ये अपनी मा है उसको याद आगी काल विष्णोंने काल की बुरी खोल दी ये सर्वेश्वरी देवगर्भा और सीवा कहलाती है दुर्गा को सीवा भी कहते हैं आगे देखो ये वेही दिमांगना है इसमों जी को याद आगी अपने बच्षपन की काल में बुरी खोल दी गीता जी में काल हमवान कहता है कि मेरे अंतरगत जितने प्राणी है उनका बलवानों का बल और बुरी मानों की वही मेरे हाथ में है ये वेही दिमांगना है कहती है ये वही देवी है ये वही दिवागना है जिनके पर लेवन में जब पानी ही पानी था कोई भी नहीं था मुझे दरसन हुए थे उससे में बालक रूप में था मुझे पालने पालने परियत जुला रही थी मैं चोटा सा बालक था वरक्स वट के पत्तर पर सुदर्स सिया बिची थी उस तर लेट कर मैं पैर के अगुटे को अपने कमल जैसे मुखमे लेकर चूस रहा था ये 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 देवी है इसमे कोई शंदे की बात नहीं रही उन्हें देकर मुझे पहले की बात याद आ गई ये हम सब की जन्मी है इनके विशे में मेरी जीतनी जानकारी है तो था मैं जो कुछ अन्भव कर चुका हूँ वह सुनाता हूँ सुनो अब आगे देखो 123 प्रिष्ट पर सपस्ट हो जाता है ये तीनो नास वान है 123 प्रिष्ट पर तीसरा शकन चलता है तीसरा शकन बगवान विष्णु अपनी माता की सतूती कर रहा है तुम सुद सरूपा हो ये संसार तुमी से उद्भासी थुरा है मैं बर्मा और संकर विष्णु बर्मा और संकर हम सभी तुमारी करपा से विद्मान है हमारा अविर भाव और तरो भाव हुआ करता है हमारा तो अविर भाव मने जनम और तरो भाव मने मर्दू होती है केवल तुम ही नत हो जगत जन्नी हो परकर्ती और सनातनी देवी हो परकर्ती भी याद रखना दुलगा को कहते है बगवान संट बोले देवी यदि महा भाग विश्वों तुम ही शे परगट हुए है तो उनके बाद उत्पन होने वाले बर्मा भी तुम्हारी बालक हुए फिर मैं तमोगनी डिला करने वाला संकर क्या तुम्हारी संतान नहीं हुआ अधात मुझे भी उत्पन करने वाली तुम ही हो ओई ओई ये बगवान ये पुर्वातना अधाति ये सफच कर रहे हैं यहां देखना कि जाओ बेटा तुम, अब अपना कारिये संभारो, ये इनके तीनों के ये तीनों लोग पेले ही रचे हुए थे, और दुर्गा ने इनको उहां भेज दिया, इन तीनों को अपने अपने लोग में छोड़ दिया, उस बर्वन लोग से बाहर, ये इनके लोग पेले ही यहां बने थे, ये विश्मु जी का लोग एक बर्मानड में, बर्माजी का लोग और ये सीव जी का लोग, इनको यहां एक एको चोड़ दिया, उस बिमान के मादम के, फिर दुर्गा ने इन तीनों से कहा, कि तुम सिर्च की उत्पन करो और मेरे से साधी करो अब ये तीनों कहने लगे कि माता नार पुत्र की होई ए जननी ये कहां अगद होई ए माता इस पाप को हम कहां साथ करेंगे इस अगद को दुर्गा ने कहा बेटा मैं तुम्हारी प्रिक्षा लेना चाहती थी मैं ये देखना चाहती थी कि तुम वैसे ही जवान होगे हो या कुछ विरेक भी रखते हो इसलिए तुम जाओ शागर मन्थन करो पहले शागर मन्थन पर भेज दिये तीनों साधी फिर बाद में होती है उन परमात्मा ने ये पूरा ग्यान जोती नरदन के अंदर फिर्ड कर रखा था काल में काल ने वहाँ क्या लिला की अपनी स्वासों से जैसे कंपूटर से सारा मैट्रियल बाहर नकाल दिया जाता प्रेंट हो जाते हैं और इस परकार परमात्मा ने अपना पूरा ग्यान उस जोती नरदन के कंपूटर में फिर्ड कर दिया था उसके स्रीर में उसने अपने स्वासों से उसने अपने स्वासों से फिर वो बाहर निकाल दिया शमुदर में डाल दिया चार वेद डाल दिया प्रांचमा जो ये दास ज्यान आपको बता रहा है फ्रमात्मा ने उसको दिया था उसने गुप्त कर दिया फिर प्रमेश्वने स्विमी आकर कि ये प्रांचमा वेद फिर बताना पड़ा काल ने वो चारों वेद बिर्मा को वहां समुल्धर मर गुप्त उपा दिये जब उन्होंने सागर मंतल पर थंबार किया तो चारों वेद बाहर निकलाई ऐसे बिलकल उपर तैरने लगे गर्मने वो तिन्नों चारों वेद उठाए लेकर आगया वेदों में पढ़ा कि इस सारी सिश्टी का रसनहार पुल वालिक कोई और है उससे पहले ये चारों पूतर पूछा करते थे तिन्नों पूतर पूछा करते थे मां से कि माता हमारा पिता कौन है तो माता कहती थी तुम्हारा कोई पिता नहीं मैं ही तुम्हारी मा हूँ मैं ही तुम्हारा पिता तो कि जोती निरजन ने कसम खुआई थी कि मेरा भेद नहीं बता देगी तो इनको अगर भेद बताओगी तो मेरे से बुरा नहीं होगा इस प्रके मारे दुर्गा ने बच्चों को सक्त नहीं बताई थी अब बच्चों ने फिर पुछा कि माता आप तो कहते थे कि तुमारा पिता है नहीं कोई मालिक नहीं और अब इस वेद बता रहे हैं प्रमात्मा तो से स्रीर है वो तो आकार में है दुर्गा बादी बाई वो तुम्हें दरसनी देगा वो उसका नियम है अब बिर्मा ने कहा माता जी आपकी इन गोगली बातों पर अब मुझे विश्वास रहा नहीं वेद सत्य है दुर्गा ने कहा हाँ बाई वेद सत्य है वेद सत्य है तो माता आप सत्य नहीं हो वेद कहते हैं प्रमात्मा साकार है अगने तरनुरसी तरनुरसी विश्णवे तवासोमस से तरनुरसी प्रमातमा से सरीर है मैं और उसमें विधी दिखी है ओम नाम का जाब करूँगा उसका ध्यान लगाऊंगा बक्ती करूँगा मैं उसके दर्सन पाऊंगा दुर्गा ने कहा बेटा वो तुम्हें दर्सन नहीं देगा तुम्हा अपना समय जर्थ करता है नहीं माना दुर्गा ने कहा यदी तेरा पिता तुझे नहीं मिला दर्सन नहीं हुए तो तु क्या करेगा अनाडी बिर्मा ने कहा मैं तुझे दर्सन सकल नहीं दिखाऊंगा अगर मुझे दर्सन नहीं हुए तो मैं पिता के दस्वन करके मानूंगा इसने लिखा है वेदों में एस है स्रीर है ओम का नाम जाप लिखा और क्या बात है मिलेगा क्यों नहीं वेद सच्च हैं पर इनको सोचने वाले सच्च नहीं थे उनकी पूरी पुर्ण बुधी नहीं थी इसकर के ओम नाम को फुर्ण परमात्मा का माने के जाप करते रहीं चार युब तक बरमाने मेडिटेशन किया ध्यान लगा, सुमादी लगा, नाम जाप किया अब परमात्मा के दरसन खेनी यह आवासा हो यह बेठ रहा है मातर वापिस हावा तो सर्म लगया है मा के सामने युकाय कर जा रहा कि मैं दरसन नहीं दूँगा आपको तब आकासवानी की जयोती निरंजने बुर्णा से कहा कि सिर्ष्टी क्यों ही प्राहम कर रहे है दूर्णा ने कहा तेरा जेठा बेटा तेरा जेष्ट पूत्र दर्मा आपकी खोज कर रहा है मानता नहीं हट करके गया है जोती निरंजने कहा कि उसको सीब बुलाओ सिर्ष्टी प्राहम करो और मैंने दरसन नहीं देने वोचे कुछ भी करे दुर्गा ने अपने वचन सकी से एक गायतरी नामक एक लड़की उत्पन की उससे कहा बेटी जा तू अपने भाई बिर्भा को जगा कर ला उसके चलन छुना चलन छुते ही उसकी समाधी तूट जागी उसको बता देना कि मान नहीं याद किया है आपसे घर चलो तेरे बिना ये जीवों की खुदपती रुखी हुई है अब गायतरी वहां गई गायतरी देवी ने गर्मा का ये चलन छुए चलन सफर्ष करते ही गर्मा की समाधी तूट गई सामने एक युवा लड़की को देखकर ब्रमा के ने कहा कि तू कौन पापनी आगी है मेरे धर्म को नश्ट करने के लिए मेरी भक्ती को खराब करने के लिए मुझे तुझे सराफ देता हूँ गायतरी ने कहा मेरी बात सुन दो मेरा कोई दोस हो तो मुझे सजा देना माने याद किया है उनके आदेश से मजली आई हूँ आपको बुलाया है आपके बना सिरिष्टी नहीं रची जा रही है मा बहुत दुखी है तेरे दिना आप चबरो वापस गर्मा कहता है गायतरी कैसे चलू मा के सामने तुम मैंने ना ये बात कही हुई है मुझे सरम आती है अब अगर पिता के मेरे उनके सामने जाओं तो मुझे सरम आती है मैं नहीं जा सकता हाँ एक बात कर दे तुम मेरी जूठी गवाई दे देना के बिरमान पिता के दरसन होगे मैं तेरे संग चलूँगा अब गायतरी में कोई सरत रखी कि कहीं मैं इसकी जूठी गवाई दे दू और ये वहाँ साची बता दे तो मेरे कुछ सजागल है तो उसमें भी एक सरत रखी जो यहां बताने योगे नहीं है उसके बाद उसमें गायतरी ने फिर अपनी सबसक्ती से एक और लड़की उत्पन की उसका नाव पूरक वदी रखा उससे भी दर्मा दर्मा को उकसाया के इससे भी इसको गवाँ बना लेते हैं उसने भी ऐसी है एक सरत रखी दर्मा और ये तीन वापस आगे अप ताल मेर करकर जूठा सचा दुर्गा ने पूछा बेटा तुने अपने पिता के दर्सन किये अखामा बगर दर्सन की आने वाला नी था मैं वो कोई कच्ची गोलियों नहीं खेलता वही कोई पर्माण प्रूफ बता कैसे देखा कैसा तेरा पिता बढ़ा तेजों में सरीर था नूर ही नूर था एक किसने देखा और गोही कोना कि ये दोनों को पूछ लें के सामने दर्सन दिये मुझे माई ने पूछा भी बोलो ऐसा ही है ते दोनों ने कह दिया हाँ जी हमारे सामने दर्सन दिये वे तो मौर्ण पर्मान है वो से सरीर है ते जो में सरीर है मनुस जैसा है वो तो किरा दिये लोने अब दुर्ग अक्षुब्द होगी अपने पती के उपर नराज होगी जो तीन रजन के उपर कि मुझे तो कह रहा था मैं किसी को दर्सन ही दूँगा और इन बच्चों को दर्सन दे दिये है कि कांत मैं जाकर बैठ जाती है और कहती है समाज तेरे रब्ड मेंने मेरे बसकानी इसे दोगले बचन कहने वारे का कोई काम करूँ मुझे तो कहरे तो मैं किसी का दरसन नहीं दूँगा इनको आपने दरसन दे दिये मुझे जूटा बना दिया आगास वानी की जोती मेरण निकालने कि ये तीनों छूट हो रहे हैं मैंने इनको कोई दरसन नहीं दिये फिर आई करडियों कहे दुर्गा कैन लगी रे नकुमो तुम जूट बोलते हो आगास वानी हुई है परमात मा की वो कहते हैं कि मैंने कोई दरसन नहीं दिये तुम जूटे हो फिर वो तीनों हसन लगे कैन लगे माता पता के दरसन हुए नहीं आपके पास आने में मुझे शर्म लग रही थी दर्मा को साप दिया के तेरी फूजा जदत में नहीं होगी और इन वेद्बों के पढ़ने वारे तेरे जैसे पाक हंडी होंगे वो सची किसे बताओं को ना उनको ग्यान नहीं होगा इस मारे का जुनिया को ठक ठक खाया करेंगे जूठे ग्यान परचार किया करेंगे तेरे वनसज और नरक के भागी होंगे दर्मा ये वचन सुनकर बेहौस हो गया बहुत देर के बाद हौस नाया उन दोनों लड़कियों को दुर्गा ने सराप दे दिया गाहितरी को साप दिया के तू गाएं बनेगी तेरे कई कई सांड पती होंगे और पोप पती को साप दे दिया के तू गंदे सथान पर उत्पर होने वारी एक बूटी होगी तेरा ठिकाना गंद गीम होगा ऐसे सराप दे करके दुर्गा फिर विश्गु जी के पास गई हाँ उदर से फिर काल ने जब दुर्गा ने दिल सराप दे दिया इन तीनों पूत्रों को बच्चों को तो काल ने सराप दे दिया दुर्गा को के दुर्गा तुने तुने कोई हिमत नहीं है तुने ये अपनी जहना जुरुडेक्षन से अपनी पावर से बाहर काम किया है तुने मरियादा भंग की है मेरे शासन की तुने इन बच्चों को सराप दिया है मैं तुझे सराप देता हूँ दौप्रियुग में तुब दुरुपती होगी तेरे पांस पती होगे अब दुरुगा ने कहा कि जो तुने रंजन मैं तेरे वस पड़गी मैंने अपने पैर पर आपको वाड़ा मार रख्या है अपने बगवान अपने मूल मालिक मैं छोड़के मैं तेरे साथ मायगी अरी तु मुझे नाना नाच नचा रहा है नचारे कितने नचाना चाता है बच्चों एक रख तो मुझे यहां की ठेकेदार नी बना रखा है उपर से कोई बचे गलती करते हैं थोड़ी सकती करती हो तो तुम मुझे बराबर शजा दे रहा है फिर भी वहां से चल पड़ी विश्नु के पास गई विश्नु जी से कहा के बेटा ते भी अपने पिता की तलास कर दे कहीं फिर भग में समाधी लगा लगाना बैठ जाओ विश्नु जी वहां से चल पड़ा सेसनाग के लोक में गया वहां सेसनाग का एक लोक है उस समुदर में जब वह परवेश किया विश्नु जी में तो सेसनाग ने सोचा कि ये विक्ती मेरी जर्वडेक्शन में मेरी सीमा में और बगएर रोक्टो के बगएर मेरे परमिशन के ऐसे आ रहा है बेधड़क होकर इसको मज़ा चिखाता हूँ एक हजार फोन ने उतार ने लिए ऐसे खाना लिए और एक दमों से भूंकारा छोड़ा विश्का आप सुन रहे थे जगतकुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराजी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजी हमारी वेबसाइट www.jakatgururampalji.org संत रामपाल जी महराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंदर हैं जिन पर संत रामपाल जी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंदर का पता करने के लिए संपर्क करें 8222 880541